बच्चों, आप सभी का आज की कक्षा में स्वागत है। जैसे कि हम एक बूंद कविता पर चर्चा कर रहे हैं, इस कविता के अंतर्गत हमें ये समझना है कि पानी और जल जो हमारे जीवन में कितना महत्वपूर्ण है और एक पानी का बूंद कैसे वो आगे बढ़ते हुए एक मोती के रूप में परिवर्तन होता है, इसके बारे में हम समझेंगे। जैसा कि यहाँ पर दिया गया है, हमें जीवन में अनेक प्रकार के कार्यों के लिए अपना घर छोड़ना पड़ सकता है। जैसे कि मनुष्य जो है निरंतर इधर से उधर कहीं ना कहीं अपने कार्य के लिए जाता और आता रहता है। ठीक उसी तरह से, ठीक उसी तरह से मनुष्य को घर छोड़ना पड़ता है। इस कविता में कवि ने इसी तथ्य को उजागर किया है। इस कविता में जो है कवि उसी तथ्य को, उसी सच्चाई को उजागर किया है। जीवन में उन्नति करने के लिए अथवा किसी विशेष उद्देश्य से यदि हमें अपना घर छोड़ना भी पड़े तो कभी घबराना नहीं चाहिए। कवि कहता है कि जीवन में उन्नति पाने के लिए, जीवन में उन्नति यानी यशस्वी पाने के लिए, जीतने के लिए, किसी चीज़ को प्राप्त करने के लिए अगर मनुष्य को अपना घर छोड़ना पड़े तो कभी उसे घबराना नहीं चाहिए। समय आते ही उसे अपने घर को छोड़कर उन सारी चीज़ों को प्राप्त करना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे कविता को दिया गया है, जो निकल कर जो निकल कर बादलों की गोद से, जो निकल कर बादलों की गोद से थी अभी एक बूंद कुछ आगे बढ़ी, सोचने फिर फिर यही जी में लगी, आह क्यों घर छोड़ कर मैं यों खड़ी। यानी एक पानी का बूंद कहता है कि मैं बादलों में था, बादल से निकलकर मैं ज़मीन पर क्यों गिरा। मैं बड़े ही सुकून से, बड़े ही आराम से ऊपर बादलों में था, हवा में लहरा रहा था, क्यों मैं छोड़कर ज़मीन पर नीचे गिरा। उसके बारे में वो पानी का बूंद सोचने लगता है। देव मेरे भाग्य में क्या है बदा, मैं बचूँगी या मिलूँगी धूल में, या जलूँगी गिर अंगारे पर किसी, चू पड़ूँगी या कमल के फूल में। <clears throat> वह पानी का बूंद जो है वह अपने आप से पूछ रहा है और भगवान से प्रार्थना कर रहा है, मैं बचूँगी या धूल में मिल जाऊँगी या किसी अंगारे में मैं जाकर गिरूंगी या जलूंगी। इस प्रकार वह पानी का बूंद डर रहा है।
डर कर घबरा कर कह रहा है कि मैं आ, मर जाऊँगी या कहीं धूल में आ, मिल जाऊँगी या किसी कमल पर गिरूंगी, फूल पर गिरूंगी। इस प्रकार वह पानी का बूंद सोच रहा है। बह गई उस काल में एक ऐसी हवा, वह समुंदर और आई अनमनी। एक सुंदर सीप का था मुँह खुला, वह उसी में जा पड़ी मोती बनी। वह एक पानी का बूंद आगे गिरते गिरते जो समुंदर के किनारे, एक समुद्र के किनारे जो एक सीप थी, एक सीप थी, उसका मुँह बिल्कुल खुला हुआ था, उसमें वह पानी का बूंद गिरा। गिरने के बाद में वह सीप अपना मुँह बंद कर लेती है, तो कई दिनों के बाद में वह एक पानी का बूंद जो है मोती बनता है। वह एक पानी का बूंद मोती के रूप में परिवर्तन होता है। लोग यूँ ही हैं झिझकते सोचते जबकि उनको छोड़ना पड़ता है घर, किंतु घर का छोड़ना अक्सर उन्हें बूंद लो कुछ और ही देता है कर। यानी यहाँ पे कवि यह बताना चाहता है कि जब तक मनुष्य अपना घर नहीं छोड़ता तब तक अपने जीवन में कुछ प्राप्त नहीं करता। बच्चों, इस कविता से हमें यह प्राप्त करना चाहिए करना चाहिए, यह सीखना चाहिए कि हमें विद्या प्राप्त करने के लिए जैसे घर को छोड़कर स्कूल को आते हैं, पाठशाला को आते हैं, ठीक उसी तरह से जब तक हम घर को नहीं छोड़ते तब तक हम अपने जीवन में <clears throat> एक बड़े मनुष्य नहीं बन सकते। यानी कोई अपने जीवन में एक कोई अच्छा स्टेटस हम नहीं प्राप्त कर सकते। इसलिए अगर आप जीवन में कुछ बनना चाहते हैं तो जब तक आप घर को नहीं छोड़ेंगे, आप सारी चीज़ों को नहीं छोड़ेंगे, तब तक आप अपने जीवन में सफलता नहीं प्राप्त कर सकते। इसलिए हमें हमारे सारे आशाओं को छोड़कर अच्छे से पढ़ाई करना चाहिए, अच्छे से एजुकेशन को, शिक्षा को प्राप्त कर कर हमें अपने घर का नाम और माता-पिता का नाम रोशन करना चाहिए। धन्यवाद।